नमस्कार, Competition Community में आप सभी का स्वागत है। अब आप लोग सोच रहे होंगे सर भरे दिवाली में कैसे थे live लेथस की के, तो बेसिकली मैं आपको बता दूं कि दिवाली की छुट्टी लग गई थी, तो मैंने सोचा कि इस वीडियो को पहले से रिकॉर्ड कर दूं ताकि लगातार जो मेरा सीक्वेंस चलता रहता है हर सैटरडे को दोपहर तीन बजे मोर छत्तीसगढ़ के साथ live आने का, उसको बिना तोड़े अपन क्या कर सके, कंटिन्यू कर सके। इसलिए इस वीडियो को मैंने रिकॉर्ड कर दिया है और रिकॉर्ड करने के बाद आप सभी को प्रीमियर के माध्यम से मैं प्रस्तुत कर रहा हूं। किसी भी प्रकार का डाउट होने पर आप नीचे क्या करेंगे, कमेंट करेंगे और मैं उस पर जाकर क्या कर दूंगा, रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। और उसके बाद फिर नेक्स्ट वीक से जैसी सु-, आ, जैसी व्यवस्था पहले बनी हुई थी उसी व्यवस्था को लेकर अपन क्या करेंगे, आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। चलिए तो बिना टाइम को वेस्ट करे शुरू करते हैं। सबसे पहले अपन देख लेते हैं अपन मोर छत्तीसगढ़ ये जो मेरा सीरीज है, इस सीरीज का कौन सा वीडियो लेकर चल रहे हैं भाई, तो अपन ना इसका अट्ठाईसवां वीडियो लेकर चल रहे हैं और इसके माध्यम से नारायणपुर जो जिला है, डिस्ट्रिक्ट नारायणपुर, इसकी मैं आप सभी को क्या कराने वाला हूं, तैयारी कराने वाला हूं इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले हम लोग क्या करें तो नारायणपुर अपना जो डिस्ट्रिक्ट है ना, इसका एक बेसिक मैप अपन देख लेते हैं। तो ये अपना नारायणपुर डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। इसके लोकेशन को थोड़ा सा समझने के लिए क्या करेंगे अपन, अपन ना इसके नॉर्थ उत्तर की तरफ से दो लाइन लेंगे। इसके नॉर्थ उत्तर की तरफ से क्या लेंगे, दो लाइन, और इसके दक्षिण, इसके साउथ की तरफ से क्या करेंगे, दो लाइन लेंगे। तो नॉर्थ से दो लेना, साउथ से दो लेना। अब पड़ोसियों के नाम लिख लेते हैं। तो इसके नॉर्थ उत्तर की तरफ जो डिस्ट्रिक्ट है ना वो है कांकेर, ठीक है। तो ये हुआ अपना कांकेर डिस्ट्रिक्ट। फोन आ गया था तो इसलिए साइलेंट कर रहा हूं उसको, ठीक है। उसके बाद ये जो हिस्सा है ये अपना कौन सा है, कोंडागांव। तो ये कांकेर हुआ, क्लॉकवाइज चलोगे तो कोंडागांव है। दक्षिण की तरफ आ जाओगे तो आपको क्या मिलने वाला है, बीजापुर मिलने वाला है। और इसके पश्चिम वेस्ट की तरफ आ जाएं तो महाराष्ट्र। तो हमने क्या किया है, हमने नारायणपुर के लोकेशन को समझा। नॉर्थ की तरफ कांकेर है, साउथ की तरफ बीजापुर है, ईस्ट की तरफ कोंडागांव है, वेस्ट की तरफ क्या है, महाराष्ट्र है, ठीक है भाई। सबसे पहले अपन क्या करते हैं, प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन वाले पॉइंट को देखते हैं। इसमें भी सबसे पहले अपन देख लेते हैं तहसील। तो ये जो अपना डिस्ट्रिक्ट है ना, कौन सा, नारायणपुर। नारायणपुर इस डिस्ट्रिक्ट में हमको बेसिकली चार तहसील मिलने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहला तहसील तो स्वयं जिले का मुख्यालय है, हेडक्वार्टर्स, जिसको मैंने बॉक्स में बना दिया, नाम लिख देते हैं नारायणपुर, ठीक है। तो एक तहसील हुआ। आप इसके दक्षिण साउथ की तरफ आ जाएंगे, आपको अगला तहसील मिल जाएगा, नाम है क्या इसका, छोटे डोंगर। क्या नाम है इसका, छोटे डोंगर। तो नारायणपुर हो गया, दक्षिण साउथ की तरफ छोटे डोंगर। अब इसके पश्चिमी भाग में आए तो आपको नीचे की तरफ एक तहसील मिलेगा जिसका नाम क्या है, नाम है ओरछा। और इसके उत्तर नॉर्थ की तरफ एक तहसील मिलेगा, नाम है इसका कोहकामेटा।
समझे? तो बेसिकली मैंने क्या बताया, चार तहसील है, नारायणपुर, छोटे डोंगर, ओरछा और कोहकामेटा। अच्छा, अब ब्लॉक की बात करो, विकास खंड की, तो यहां पर दो विकास खंड है, कौन कौन से हैं? तो एक नारायणपुर है, दूसरा क्या है, ओरछा। तो चार तहसील है, दो विकास खंड है, जिले का हेडक्वार्टर्स रेड कलर के बॉक्स में आपको ऑलरेडी दिख रहा होगा, नाम है क्या इसका, नारायणपुर। फाइनली नेशनल हाईवे भी बताता था, आपको याद होगा। नेशनल हाईवे के लिए क्या करिएगा, आपको ध्यान होगा, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, नेशनल हाईवे नंबर 130 डी क्या करता है, तो ये बेसिकली जोड़ता है कोंडागांव को किससे, नारायणपुर से, और आगे चल के ये निकल जाता है कहां, छत्तीसगढ़ से बाहर, कहां पर, तो महाराष्ट्र राज्य के अल्लापल्ली, आपको याद होगा मैंने बताया था, महाराष्ट्र के अल्लापल्ली तक ये जाता है और छत्तीसगढ़ में इसकी लंबाई 98 किलोमीटर है, पिछले वीडियो के माध्यम से मैंने बता दिया था। ठीक है, प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशन में लास्ट पॉइंट क्या है, तो लास्ट पॉइंट है इसमें अपना विधानसभा। तो यहां पर एक ही विधानसभा है भैया, क्या है, तो है नारायणपुर। तो एक ही विधानसभा है, क्या नाम है उसका, नारायण। चार तहसील है, दो विकास खंड है, हेडक्वार्टर्स नारायणपुर, एक विधानसभा का क्षेत्र नारायणपुर और एक नेशनल हाईवे 130 डी। यहां पर अपना प्रशासन खत्म हो जाता है। बहुत छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है ये, ठीक है। अगला पॉइंट क्या आ जाता है अपना, हिस्ट्री। तो इतिहास पर देखिएगा, सबसे पहले आपको ये जो अपना बस्तर संभाग है उसके पहले वीडियो में ही मैंने आपको बताया था कि यहां पर जिले का गठन का वर्ष क्या था, 2007। तो नारायणपुर जो है ये डिस्ट्रिक्ट फॉर्मेशन कब हुआ है, 2007 में हुआ है। और इसका मातृ जिला पेरेंट डिस्ट्रिक्ट जो है वो क्या था, बस्तर। इसका मतलब ये हुआ कि वर्ष 2007 में बस्तर को काट के नारायणपुर को क्या किया गया था, एक सेपरेट डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था। इसके अलावा इतिहास में इससे संबंधित और कुछ विशेष नहीं है नारायणपुर डिस्ट्रिक्ट से संबंधित। अब हम लोग किस पे आ जाते हैं, ज्योग्राफी। ज्योग्राफी में भाई सबसे पहले यहां पर कौन सा चट्टान मिलता है, धारवाड़। तो धारवाड़ रॉक मिलता है, ठीक बात है। इससे खनिज मिनरल क्या मिलता है हमको, लौह अयस्क आयरन ओर। और इसका भंडारण रिजर्व क्या है हमारे यहां पर, तो है छोटे डोंगर। क्लियर है। तो ये जो नारायणपुर डिस्ट्रिक्ट है यहां से रॉक क्या मिलेगा, चट्टान क्या मिलेगा, मिलेगा धारवाड़। ठीक है, मिनरल खनिज क्या मिलने वाला है, लौह अयस्क आयरन ओर। और लौह अयस्क का भंडारण रिजर्व तो छोटे डोंगर है हमारे यहां पर। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, अपन आ जाते हैं पर्वत या हिल पर। तो ध्यान रखना, एक पर्वत यहां पर है छोटे डोंगर के नाम से, इसके अलावा एक पर्वतों की श्रृंखला मिलेगी जो कि इस जिले के पूरे पूरे लगभग पश्चिमी भाग में फैली हुई है। नाम इसका क्या है? नाम इसका है अबूझमाड़। क्या नाम है इसका? अबूझमाड़। समझ में आया? क्लियर है? तो मैंने आपको क्या बताया, अबूझमाड़ ये बेसिकली पर्वतों की क्या है, एक श्रृंखला है, सीरीज ऑफ हिल्स है। ठीक है, अबूझमाड़ ये जो शब्द है इसका लिटरल मीनिंग अगर देखोगे ना तो क्या आता है पता है? अज्ञात पहाड़ी। ठीक है, इंग्लिश में दी अननोन हिल, अज्ञात पहाड़ी, अननोन हिल। समझ गए? अब ये जो अबूझमाड़ है ना, अभी तक छत्तीसगढ़ के इतिहास में सबसे ज्यादा बारिश अगर कहोगे किसी भी वर्ष में तो वो कहां हुई है? अबूझमाड़ में। इसलिए इसको क्या बोलते हैं? छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी। अब इससे ना कुछ लोग क्या समझने लगते हैं कि हर साल सबसे ज्यादा बारिश अबूझमाड़ में हुई है। नहीं, ऐसा नहीं है। समझ गए? हर साल नहीं होती सबसे ज्यादा बारिश, लेकिन अभी तक छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा बारिश कहां हुई है? अबूझमाड़ में हुई है। इस रिस्पेक्ट में आप लोग डेटा पढ़े होंगे एक सौ सत्तासी सेंटीमीटर करके, हालांकि बहुत ज्यादा उसको याद रखना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो ध्यान रखना छत्तीसगढ़ का इसको चेरापूंजी बोलते हैं, क्योंकि आज तक कहोगे कि मैक्सिमम वर्षा कहां पर हुई है छत्तीसगढ़ में, तो आज तक किसी भी वर्ष में सर्वाधिक वर्षा अबूझमाड़ में हुई है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी बोलते हैं। समझ गए? तो आज तक किसी भी वर्ष में सबसे ज्यादा वर्षा कहां हुई है? तो अबूझमाड़ में हुई है, इसलिए इसको क्या कहते हैं? छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी। अब अबूझमाड़ क्या है? पर्वत है, हिल है। ठीक है, तो पर्वत है तो यहां पर क्या होगी? घाटी भी होगी, वैली। तो घाटी का नाम है खुरसैल। क्या नाम है घाटी का? खुरसैल। अब ये जो खुरसैल घाटी है ना, एक तो खुरसैल घाटी जो है वो बहुत फेमस है, पता है किसके लिए? तो एक जलप्रपात के लिए, वाटरफॉल के लिए, जिसका नाम क्या है? खुरसैल। दूसरा ये फेमस किसके लिए है पता है? तो उच्च क्वालिटी के सागौन के लिए, टीक के लिए बहुत फेमस है। तो क्या देखिए, अबूझमाड़ पर्वत है, छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी कहलाता है, क्योंकि किसी भी वर्ष में आज तक सबसे ज्यादा वर्षा कहाँ हुई है? तो अबूझमाड़ में हुई है। डेटा आप लोग पढ़े होंगे 187 सेंटीमीटर्स। ठीक है, यहां पर घाटी है, घाटी का नाम क्या है? खुरसैल जलप्रपात, खुरसैल जलप्रपात। और उसके अलावा यहाँ खुरसैल बहुत फेमस है किसके लिए? टीक के लिए, सागौन के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट और ध्यान रखना, यहीं पर एक नदी भी बहती है जिसका नाम जाटलूर है। अब ये जो जाटलूर नदी है ना, इसमें आपको प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ मिलते हैं। क्या मिलते हैं? क्रोकोडाइल्स। तो नेचुरली प्राकृतिक रूप से मगरमच्छ मिलते हैं, क्रोकोडाइल मिलते हैं। कहां पर? अपनी जाटलूर नदी में। सब किधर पे पढ़ रहे हो आप? अबूझमाड़ के अंतर्गत पढ़ रहे हो, ठीक है। अच्छा, अबूझमाड़ क्षेत्र किसी जनजाति के लिए भी फेमस है, तो ध्यान रखना माड़िया जो जनजाति है उसका वह समूह जो कहां रहे? अबूझमाड़ में रहे। तो माड़िया जनजाति का वह समूह जो अबूझमाड़ में रहे कहलाता क्या है? अबूझमाड़िया। क्या कहलाता है? अबूझमाड़िया। माड़िया जनजाति का वह समूह जो अबूझमाड़ में रहे, that group of Madiyas that reside in Abujhmarh is known as Abujhmarhiya tribe, ठीक है, क्लियर। तो इतना सारा चीज अबूझमाड़ के बारे में आप लोग क्या है बेसिकली याद रखना, और प्लस ध्यान रखना कि 30 वर्ड्स का मेंस का क्वेश्चन भी है, पूछा था अबूझमाड़ से आप क्या समझते हैं करके, ठीक है। तो अबूझमाड़ पर्वतों की श्रृंखला है और साथ में यहाँ पर बहुत घने जंगल भी हैं, समझ में आया। तो ये पर्वतों की श्रृंखला तो है ही, सीरीज ऑफ हिल्स तो है ही, और बहुत घने जंगल है यहाँ पर, बहुत डेंसली फॉरेस्टेड है, क्लियर है। तो ये है भाई अबूझमाड़। ओरछा को क्या बोलते हैं पता है? ओरछा को बोलते हैं अबूझमाड़ का प्रवेश द्वार, दी गेटवे टू अबूझमाड़। क्या बोलते हैं इसको? अबूझमाड़ का प्रवेश द्वार, गेटवे टू अबूझमाड़ बोलते हैं किसको? ओरछा को, ठीक है। अच्छा, दो नदियां यहां पर दिख जाएंगी आपको। नदियां कौन कौन सी है? तो एक अबूझमाड़ से निकलने वाली, नाम है इसका गुडरा, और एक नदी जिसके तट पर नारायणपुर है, इस नदी का नाम क्या है? निबरा। तो दो रिवर्स हैं, गुडरा जो कि निकलती है अबूझमाड़ से, निबरा, निबरा का ओरिजिन उद्गम क्या लोगे? नारायणपुर। क्लियर है? तो गुडरा निबरा दो नदियां हो गई, ठीक है भाई। जलप्रपात की बात करोगे तो खुरसैल एक बता चुका हूं आपको। छोटे डोंगर के साउथ की तरफ एक और वाटरफॉल मिल जाएगा जिसका नाम क्या है? हांदावाड़ा मिलकुलवाड़ा। क्या है? हांदावाड़ा मिलकुलवाड़ा। बहुत जगह पढ़ोगे बीजापुर, बहुत जगह पढ़ोगे दंतेवाड़ा, ठीक है। डॉक्टर एल एन वर्मा बुक में इसको क्या दिया हुआ है? नारायणपुर दिया है। तो हांदावाड़ा मिलकुलवाड़ा को आपको क्या लेना है? You have to take it Narayanpur only. इसके अलावा एक और जलप्रपात है जिसका नाम है क्या? नोगोबागा। क्या नाम है इसका? नोगोबागा। अब ये जो नोगोबागा जलप्रपात है, एग्जैक्ट इसका लोकेशन नहीं मिलेगा, बट जिले नारायणपुर में ही आपको क्या करना है, नोगोबागा जलप्रपात को लिखना है, ठीक है। इसके बाद अगर देखोगे कोई बहुत इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल एरिया तो यहाँ नहीं है, कोई इंडस्ट्री नहीं है, national park wild life sanctuary वो भी नहीं है यहाँ पर। तो फाइनली ज्योग्राफी वाला सेक्शन भी खत्म। अब हम लोग किस पर आ जाते हैं? जनजाति पर्यटन, ट्राइब्स एंड टूरिज्म। तो यहां पर जनजाति बता चुका हूं ऑलरेडी, कौन सी? अबूझमाड़िया। जनजाति कौन सी?
अबूझ माड़िया ट्राइब यहां पर मिल जाएगी। और पर्यटन टूरिज्म में ध्यान रखना, नारायणपुर में ऐसा पर्यटन तो नहीं है बट फिर भी याद रख लेना, नारायणपुर में क्या है तो है राम कृष्ण मिशन आश्रम। अभी जो रामकृष्ण मिशन आश्रम है इसकी स्थापना यहाँ पर 1985 में हुई थी। इसका उद्घाटन स्वामी आत्मानंद ने किया था, समझ में आया? ठीक, तो स्वामी आत्मानंद ने उद्घाटन किया था, स्टार्ट हुआ था 1985 में रामकृष्ण मिशन आश्रम। इसके माध्यम से जो जनजातीय बच्चे हैं उनको पढ़ाया लिखाया जाता है, शिक्षा दीक्षा दी जाती है, इवन वोकेशनल ट्रेनिंग जो है वो भी क्या कराई जाती है, उपलब्ध कराई जाती है। इसके अलावा नारायणपुर में एज सच और पर्यटन के लिए कुछ विशेष नहीं है। तो जनजातीय पर्यटन में फाइनली क्या याद रखना, जनजातीय अबूझ माड़िया, पर्यटन में रामकृष्ण मिशन आश्रम नारायणपुर। डन। चलो तो यहां पर इतना ही था अपना नारायणपुर डिस्ट्रिक्ट, इससे ज्यादा कुछ विशेष है नहीं। फाइनली कुछ क्वेश्चंस के साथ वीडियो को खत्म करते हैं। पहला क्वेश्चन है, नोगो बागा जलप्रपात राज्य के किस जिले में है? तो बताया ही हूं आपको, ये अपने नारायणपुर डिस्ट्रिक्ट में है। और सेकंड क्वेश्चन क्या है, तो छत्तीसगढ़ का चेरापूंजी किसको कहते हैं? तो अबूझमाड़ को छत्तीसगढ़ का क्या कहते हैं, चेरापूंजी। क्लियर है? और एक मेंस का क्वेश्चन बताया हूं 30 वर्ड्स का, तो इसको आप लोग क्या करिएगा, अच्छे से ध्यान में रखिएगा और बढ़िया से तैयारी करिएगा। मेरी और Competition Community की तरफ से आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं, और मैं मिलूंगा आप सभी से अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you and take care.